हेलो Guys, आपका हमारे YouTube channel technical Sweta में स्वागत है। Guys aaj ke is video में हम yono sbi application की मदद से tata sky dth recharge करना सीखेंगे। Guys अगर आप जानना चाहते हैं कि yono sbi से tata sky recharge kaise kare, तो आज का ये video आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो Guys yono sbi से tata sky recharge करने के लिए सबसे पहले आपको yono sbi का एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है लॉगिन, तो यहाँ पर आपको लॉगिन में क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आप yono sbi application में एम पिन के थ्रू लॉगिन हो सकते हैं, या फिर अगर आपको एम पिन याद नहीं है तो यहाँ पर आप यूजर नेम और पासवर्ड के थ्रू भी yono sbi application में लॉगिन हो सकते हैं। तो Guys यहाँ पर हम एम पिन के थ्रू इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो लेते हैं। लॉगिन होने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है योनो पे, तो यहाँ पर आपको योनो पे में क्लिक कर देना है। जैसे आप योनो पे में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपको नीचे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। तो Guys यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है dth recharge, तो यहाँ पर आपको dth recharge में क्लिक कर देना है। जैसे आप dth recharge में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपका नीचे तीन ऑप्शंस दिया हुआ है। पहला ऑप्शन है रिचार्ज, दूसरा ऑप्शन है क्विक बिल पे और तीसरा ऑप्शन है पे एंड एड बिलर्स। तो Guys यहाँ पर आपको क्विक बिल पे में क्लिक कर देना है। क्विक बिल पे में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। तो Guys यहाँ पर आपको dth को सिलेक्ट कर लेना है। dth select करने के बाद यहाँ पर आपका बिलर लोकेशन सिलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। तो Guys यहाँ पर आपको बिलर लोकेशन को क्लिक कर लेना है। बिलर लोकेशन को क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन आएगा नेशनल का। तो Guys यहाँ पर आपको नेशनल को सिलेक्ट कर लेना है। नेशनल को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन आएगा सिलेक्ट बिलर का। तो Guys यहाँ पर आपको सिलेक्ट बिलर में क्लिक कर देना है। जैसे आप सिलेक्ट बिलर में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपका dth का बहुत सारे कंपनी का नाम दिखाई पड़ेंगे। तो Guys आपका dth जिस भी कंपनी का है वह कंपनी यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो Guys चूंकि आज के इस video में हम आपको tata sky recharge करके दिखाएंगे, इसलिए यहाँ पर हम टाटा स्काई को सिलेक्ट कर लेते हैं। टाटा स्काई सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है नेक्स्ट का। तो Guys यहाँ पर आपको नेक्स्ट में क्लिक कर देना है।
जैसे आप नेक्स्ट में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है सब्सक्राइबर नंबर। तो गाइज अब आपका टाटा स्काई डीटीएच का सब्सक्राइबर नंबर क्या है वह यहाँ पर आपको इंटर कर लेना है। सब्सक्राइबर नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है enter your mobile number to complete transaction. तो गाइज यहाँ पर आपको टाटा स्काई डीटीएच को रिचार्ज करने के लिए यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर कर देना है। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है सिलेक्ट अकाउंट का। तो गाइज अब आपका एसबीआई में अगर एक से ज़्यादा बैंक अकाउंट है तो यहाँ पर आप किस बैंक अकाउंट के थ्रू अपना dth recharge करना चाहते हैं, यानी कि किस बैंक अकाउंट का पैसा कटाकर आप dth recharge करना चाहते हैं, वह बैंक अकाउंट यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। और बैंक अकाउंट सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है नेक्स्ट का। तो गाइज यहाँ पर आपको नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। तो जैसे आप नेक्स्ट में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपका एक बार सारा डिटेल्स चेक कर लेना है कि आपका सब्सक्राइबर नंबर सही है कि नहीं, आप जो बैंक अकाउंट सेलेक्ट किए हैं वो अकाउंट सही है कि नहीं। उसके बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है इंटर अमाउंट का। तो गाइज अब आप अपना टाटा स्काई डीटीएच कितना रुपये का रिचार्ज करना चाहते हैं वह अमाउंट यहाँ पर आपको इंटर कर लेना है। तो गाइज यहाँ पर हम आपको दिखाने के लिए एक सौ रुपया इंटर कर लेते हैं। आप जितना भी रुपया रिचार्ज करना चाहते हैं वह अमाउंट यहाँ पर आपको इंटर कर लेना है। और अमाउंट इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है नेक्स्ट का। तो गाइज यहाँ पर आपको नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट में क्लिक कीजिएगा आपके बैंक अकाउंट में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर में आपका एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो गाइज वह ओटीपी यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। और ओटीपी इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है सबमिट का। तो गाइज यहाँ पर आपको सबमिट में क्लिक कर देना है। तो गाइज जैसे आप ओटीपी इंटर करने के बाद यहाँ पर सबमिट में क्लिक कीजिएगा आपका Yono Sbi Se Tata Sky DTH successfully recharge हो जाएगा। तो गाइज इस तरह से आप बहुत ही आसानी से Yono Sbi Se Tata Sky recharge कर सकते हैं। तो गाइज आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो इस तरह के हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो का जानकारी मिल सके।